दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ एक Bag Closer Machine में नए looper कैसे डालते हैं। ये मशीन में प्रॉब्लम ये है कि प्रॉपर सिलाई तो देता है मशीन, लेकिन बीच बीच में कहीं पे सिलाई छोड़ देता है और लास्ट में लॉक नहीं लगता है। तो मैंने ऑलरेडी एक बार चेक कर लिया इसको, इसकी looper ख़राब है। अब looper कैसे डालते हैं नहीं, ये वीडियो आज तक मैंने बनाया नहीं है, तो आज आपको मैं सिखा देता हूँ कि आपको कैसे चेक करना है कि looper ख़राब हो गई है, आपको कैसे पता चलेगा, पूरी पूरी डिटेल आज की वीडियो में बताने वाला हूँ। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। देखिए, सबसे पहले looper change करने के लिए ये जो looper होल्डर है उसे बाहर निकाल लेते हैं। फिर मैं आपको दिखाता हूँ कि looper ख़राब है वो आपको कैसे पता चलेगा। देखिए, यहाँ पे एलन की का होल दिया गया है। आज आपको सुई और looper का सेटिंग कैसे रखना है सब कुछ बताने वाला हूँ। जितने भी मुझे कमेंट आते हैं Bag Closer Machine के कि धागा लास्ट में सिलाई छोड़ देता है, धागा तोड़ देता है, सिलाई छोड़ देता है, सभी का सॉल्यूशन आज की वीडियो में आपको मिल जाएगा। देखिए, ये looper होल्डर निकल गया है। एक बार ये looper निकाल लेता हूँ, फिर आपको दिखाता हूँ। देखिए, ये है पुरानी looper. अब आपको कैसे पता चलेगा looper change करनी है? एक तो आपका धागा तोड़ेगा, धागा छोड़ेगा, लास्ट में लॉक नहीं आएगा, ये हो गया कारण। अब दूसरा देखिए, इस looper को ध्यान से देखिए, इसका ये जो पॉइंट है आगे का वो ख़राब हो गया है। देखिए, looper थोड़ी खुरदुरी हो गई है ऊपर के पार्ट से, और उसका ये आगे का जो पार्ट है ये वो घिस गया है। देखिए, आप ऐसी कंडीशन में मशीन चलाएंगे, मशीन चलेगा, सिलाई भी आएगी, लेकिन बीच बीच में आपको परेशान करेगा। तो थोड़े थोड़े टाइम में looper चेक कर लिया कीजिए और चेंज कर दीजिए। ये पुरानी looper है और ये नई looper, देखिए ये नई looper है, दोनों में डिफरेंस देखिए।
देखिए ये पुरानी looper घिस गई है और ये नई looper दोनों साइड से एकदम प्रॉपर शेप में है। ये पार्ट से भी एकदम अच्छे शेप में है। देखिए इसका शेप यहाँ से बिगड़ गया है। तो नए looper कैसे डालते हैं आपको दिखा देता हूँ। देखिए Bag Closer Machine में दो टाइप की looper आती है। ये देखिए ये मोटी looper है, देखिए ये कितनी मोटी looper है, और ये, ये नई looper, ये पतली। देखिए दोनों का डिफरेंस देख लीजिए। जब भी आप नया मशीन लेते हैं तो आप चेक कीजिएगा, उसके साथ जो looper लगी होगी वो मोटी होती है, उसका looper होल्डर होता है, उसका होल भी बड़ा होता है। ये मोटी looper है, देखिए ये मोटी looper है। अब आप कौन सी डालेंगे, पतली या मोटी? अगर मेरी माने तो Bag Closer Machine में ये पतली वाली जो looper आती है वो बेस्ट रिजल्ट देती है। अब कुछ लोग के मशीन में ये भी प्रॉब्लम होती है कि ये होल बड़ा होता है, मोटी looper एक बार निकलते हैं तो कुछ लोगों का ये कहना है कि पतली looper जाती नहीं है अंदर। उसके लिए कुछ लोग क्या करते हैं, looper होल्डर change करते हैं। ऐसा कुछ नहीं होता है। अगर आपने अपने मशीन में से मोटी looper निकाली तो आप पतली looper भी डाल सकते हैं। मैंने बहुत Bag Closer Machine में ये मोटी looper निकालने के बाद looper होल्डर में पतली looper भी डाली है और मशीन अच्छा रिजल्ट देता भी है। तो looper कैसे कितनी हाइट में रखनी है सब कुछ आपको दिखा देता हूँ मैं। देखिए looper होल्डर में looper लगा दिया, अब इसको और थोड़ा नीचे करना है। देखिए looper भी ये जो आपको गड्ढा दिख रहा है वो गड्ढा लगाते looper लगाते टाइम वो गड्ढा आपको याद रखना है। देखिए इसमें मैंने लगाया लेकिन वो गड्ढा थोड़ा अभी बाहर है, उसे हमें अंदर ले जाना है। देखिए थोड़ा मैं अंदर ले गया गड्ढे को। अब इतना करने के बाद सबसे पहले इसे टाइट कर देना है। देखिए आप जब भी looper लगाएंगे तो looper ऐसे लगाए ऐसे लगाए उसका कोई प्रॉब्लम ही नहीं होगा, क्योंकि looper में ऑलरेडी यहाँ पे जो ये जगह बनी होती है, खांच दी गई होती है। आप जब भी ये looper को होल्डर में डालेंगे और एलन की से टाइट करेंगे तो ऑटोमेटिक looper अपनी जगह अपनी पोजीशन पकड़ लेगी। कुछ ऐसी भी looper आती है जिसमें ये गड्ढा नहीं होता, ऐसी भी looper मैंने देखी है। हो सके तो looper ये गड्ढे वाली ही लगानी है आपको। तो मैंने थोड़ा टाइट कर दिया अभी ये एलन की को। अब मैं क्या करता हूँ दोस्तों, ये जो मशीन का ये ये प्लेट है, उसे खोल लेता हूँ तो आपको क्लियरली दिखाई देगा कि looper कैसे लगाते हैं। देखिए ये looper होल्डर है, उसे हम लगा देते हैं। अब मैं मशीन की सुई और looper का सेटिंग कर लेता हूँ। looper को कितनी आगे रखनी, कितनी पीछे रखनी है, सुई से कितना टच होनी चाहिए, ये सेटिंग कर लेता हूँ, फिर आपको बताता हूँ, एकदम नज़दीक से दिखाता हूँ कि सुई और looper का सेटिंग क्या रहना चाहिए। सबसे पहले देखिए मैंने looper ऑलरेडी लगा दी है। अब लगाने के बाद क्या करना है दोस्तों, देखिए एक चीज़ आप ध्यान से देखिए। देखिए ये looper यहाँ पे पीछे, ये looper इतनी पीछे आ रही है। अब looper को आपको कितनी पीछे आनी चाहिए वो मैं दिखाता हूँ। देखिए ये looper आपको यहाँ पे देखना, देखिए ये सुई और looper उसके बीच में थोड़ा गैप है, ध्यान से देखिए, सुई और looper दोनों के बीच में ये गैप है। देखिए ये गैप एक सुई जितना गैप है, इतना गैप आपको रखना है, उतना गैप रखेंगे आप तभी आपकी looper धागा पकड़ेंगी। ये मैक्सिमम पीछे looper है, देखिए इससे पीछे looper सेट नहीं की है हमने, क्योंकि इतना आप looper को सेट करते हैं तो देखिए आगे जाते टाइम looper धागा पकड़ लेती है। अब ये मैंने आपको दिखा दिया कि ये looper कितनी पीछे रखनी चाहिए। ये मैं आपको सुई और looper का प्रॉपर सेटिंग दिखाता हूँ। ये looper जब भी आगे जा रही है देखिए तो सुई के गड्ढे में से जा रही है। देखिए ये गई, देखिए ये गई सुई के गड्ढे में से, और जब वापस आ रही है देखिए तो ये सुई के गड्ढे में से ही वापस आई। देखिए और एक बात, जाते टाइम looper सुई को थोड़ा टच होनी चाहिए। देखिए एक थोड़ा टच हो रही है, अब ध्यान से देखेंगे तो सुई थोड़ी आगे जा रही है। देखिए ये कितना टच होनी चाहिए, अपने हमारे माथे का जो बाल होता है उतनी टच होनी चाहिए, थोड़ी टच होनी चाहिए ताकि धागा पकड़ सके। ये गड्ढे में से गई, देखिए ये प्रॉपर गड्ढे में से जा रही है और आते टाइम देखिए ये गड्ढे में से आई, देखिए आते टाइम भी सुई को थोड़ा टच हो रही है। ये हुआ प्रॉपर सेटिंग सुई और looper का। एक सवाल है जो बहुत सारे लोग मुझे पूछते रहते हैं कि हमारी looper अगर सुई और looper के बीच में थोड़ा गैप होना चाहिए, अगर हमारी looper पीछे नहीं जा रही है, सुई और looper के बीच में गैप नहीं है, तो हम क्या करें? तो उसका भी आपको सॉल्यूशन मैं बता देता हूँ। अगर आपकी looper, ये मैंने looper और सुई का सेटिंग किया है, बीच में गैप है, अगर आपकी looper और सुई में इतना गैप नहीं है या फिर कुछ ज़्यादा ही गैप है, तो आप क्या करोगे? मैं उसका सॉल्यूशन दिखा देता हूँ। देखिए आपको क्या करना है, देखो सबसे पहले ये पेज खोल देना है, ढीला करना है, फिर ये पेज ढीला करो और एलन की से ये जो स्क्रू है उसको पकड़ो। आप ये दे, आप ये दो पेच ढीला करेंगे तो ये जो एलन की का स्क्रू है आप ऐसे ऐसे करेंगे तो ये पार्ट जो है वो ऊपर नीचे मूव करेगा, हिलने लगेगा। तो आप जैसे ही ये पार्ट को ऐसे ऐसे हिलाएंगे तो आगे ये जो looper का होल्डर है, ये looper होल्डर, वो ऐसे ऐसे हिलने लगेगा। तो आप अपने हिसाब से looper को आगे या पीछे कर सकते हो। यहाँ से ये दो पेच खोल दो और ये नहीं खोलना, ये पेच खोलना नहीं है, इसे ऐसे ऐसे ऊपर नीचे करना है, तो आपको पता चल जाएगा। देखिए ये मैं पूरी सिस्टम इस वीडियो में बताऊंगा तो वीडियो बड़ा हो जाएगा, उससे बेटर है आप ये दो वीडियो देख लीजिए, ये bag closure machine full repairing और ये दूसरा वीडियो देखिए। इस वीडियो में looper और सुई का सेटिंग दिखा है, दोनों वीडियो में देख लीजिए, आपको पता चल जाएगा कि looper और सुई आपको कितने लेवल पे रखना है, कितना पीछे रखना है, कितना आगे रखना है looper को। 99% क्या होता है, जब भी आपकी looper ख़राब हो गई हो, आप looper होल्डर निकालेंगे और खाली looper डाल के फिट कर देंगे तो आपका दोनों का जो गैप है सुई और looper का वो सेम रहता है, उसमें कोई चेंज होगा नहीं। ये तो मैंने इसीलिए बताया कि शायद आपको ये looper को पीछे आगे करना हो तो आप यहाँ से कर सकते हैं। Bag closer machine full repairing का वीडियो और ये looper और फुल सेटिंग का वीडियो देख लीजिए, आपको ज़्यादा पता चल जाएगा। तो अब मैं क्या करता हूँ, ये प्लेट लगा लेता हूँ, फिर आपको दिखाता हूँ। एक इम्पोर्टेंट चीज़ आपको ध्यान रखनी है, वो क्या है वो आपको बताता हूँ। देखिए मैंने ये प्लेट लगा दिया, अब आपको क्या ध्यान रखना है, आप जब भी looper लगाए, देखिए अब ये व्हील जो है, ये व्हील मैं व्हील घुमा रहा हूँ। आपको एक चीज़ ध्यान रखनी है कि आपकी looper जो है वो यहाँ पे देखिए ये पॉइंट जो है ये यहाँ पे टच नहीं होनी चाहिए, वरना आपका मशीन जाम हो जाएगा या फिर चलेगा ही नहीं या फिर धागा तोड़ देगा। देखिए मैं looper घुमा रहा हूँ गोल गोल, तो looper कहीं पे टच नहीं हो रही है। देखिए बहुत इजीली मूव कर रही है। कई बार क्या होता है, आप looper को थोड़ी ज़्यादा हाइट पे लगा लेते हैं तो looper ये प्लेट को टच होती रहती है। यहाँ पे ऐसा कुछ प्रॉब्लम नहीं है, मैंने looper को प्रॉपर बैलेंस में सेट कर दिया है। अब मैं मशीन के एक और दो दोनों पेच जो है वो टाइट कर देता हूँ और सीधा धागा डाल के आपको फाइनल मशीन चला के दिखाता हूँ। ये मशीन में मैंने धागा डाल दिया है। एक चीज़ आपको ध्यान रखनी है, मैं दिखा देता हूँ। कभी भी आप ये या ये एलन की का कोई भी स्क्रू टाइट करते हैं एलन की से, और आपको ये लगता है कि बार बार टाइट करते करते ये एलन की स्लिप हो जाती है, या तो एलन की को चेक करिए या तो अंदर का जो पेच है उसे चेक कर लीजिए। अगर आपको लगता है कि पेच टाइट करते करते बार बार ये एलन की स्लिप हो रही है और अगर पेच ख़राब हो गया है तो पेच को चेंज करिए। और अगर एलन की की मदद से ये पेच नहीं खुल रहा है तो ये वीडियो देख लीजिए। इस वीडियो में मैंने पूरे डिटेल में बताया है कि एक पेच को अगर ख़राब हो गया हो तो बाहर कैसे निकालते हैं, उसको एक बार चेक कर लीजिए, आपको पता चल जाएगा। तो अब मशीन की फाइनल ट्रायल लेते हैं। एक बार ये जीन्स पे ट्रायल ले लेता हूँ, फिर आपको प्लास्टिक पे ट्रायल करके भी दिखा देता हूँ, तो आपको पता चल जाएगा। देखिए ये है उस मशीन की सिलाई और ये लॉक। एक बात आपको बता दूं, कई बार मशीन में क्या होता है, सीधा सिलाई पूरी हो जाती है तो ऑटोमेटिक धागा टूट जाता है, आपका लॉक छोटा लगता है, तो आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप ये धागा खींचेंगे और पूरी सिलाई खुल जाती है तो सॉल्यूशन आना है, लेकिन कई बार ऑटोमेटिक धागा टूट जाता है और लॉक लग जाता है तो उसमें आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। फिर से एक बार दिखा देता हूँ।
ये सिलाई और ये लास्ट में लॉक। देखिए ये सिलाई और ये लॉक। तो दोस्तों ये था वीडियो Bag Closer Machine में आप नए looper कैसे डाल सकते हैं और उसका setting कैसे करना है। अगर इस वीडियो के रिगार्डिंग आपके कुछ कमेंट है, कुछ पूछना चाहते हैं तो कमेंट कीजिए, या फिर इंस्टाग्राम पे आप मुझे मैसेज या कॉल कीजिए, आपको तुरंत रिप्लाई मिल जाएगा। अब एक Bag Closer Machine पूरा जाम हो जाता है और उसको फ्री कैसे करना है, ये रहा वीडियो, जाके चेक कीजिए। सभी वीडियो के लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे देता हूँ और लास्ट में आप एंड स्क्रीन में जब ये वीडियो पूरा होने को आएगा तभी आपको एक स्क्रीन दिख जाएगी। देखिए ऐसी स्क्रीन, वहाँ पे भी आपको सब वीडियो मिल जाएंगे, खाली क्लिक करेंगे तो वीडियो चालू हो जाएगा। उसके अलावा ये है प्लेलिस्ट, प्लेलिस्ट आप क्लिक करेंगे तो सभी आपको Bag Closer की वीडियो सीक्वेंस में मिल जाएंगे, आपको कहीं पे ढूंढने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो वहाँ पे जाके आप अलग-अलग वीडियो देख सकते हैं। अगर ये वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। ये बेल आइकन ज़रूर दबाइएगा। चलिए तब तक के लिए मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Thank you very much.